Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope you doing good. तो आज फिर लेकर आई हूँ मैं आपके लिए किचन और घर के ऐसे अमेजिंग से आइडियाज़ एंड चिप्स, सॉरी चिप्स जो आपके लिए यूज़फुल तो होंगे ही, साथ ही आपके किचन और घर के काम को भी आसान बनाएंगे। तो चलिए टिप्स नंबर वन स्टार्ट करते हैं। आपने देखा होगा जो इस तरह के हमारे पास कप होते हैं ना चाय के, उसकी जो साइड का जो डंडी होता है ना, वो सॉरी क्या बोल गई मैं, कप के अगर हैंडल टूट जाते हैं ना तो हम क्या करते हैं, इनको एक साइड में रख देते हैं, इस्तेमाल में नहीं लाते। तो आज एक बेस्ट यूज़ मैं आपके साथ में शेयर करूँगी। मैंने क्या किया यहाँ पे और तीन तरह के मसाले इसमें जो है डाल दिए। और ये वाला देखिए जो मतलब मेरे पास बर्तन रखा हुआ था, मुझे पता नहीं इसको क्या मतलब बोलते हैं, इस टाइम समझ में नहीं आ रहा है। तो इसकी जो पॉलिश थी ना वो कहीं कहीं से हट गई है। तो मैंने क्या करा, कप को इस तरीके से मसाला इसमें रख कर और मसाला दानी बना दी है। आई होप ये टिप आपको भी ज़रूर पसंद आई होगी। इसका जो लीड है ये ग्लास का है, तो मन नहीं हो रहा था इसको फेंकने का, ऐसे यूज़ किया। इसी तरह से मोबाइल का जो कवर होता है ना, वो लॉन्ग टाइम के बाद क्या होता है ना, ये मतलब लूज़ हो जाता है, तो फिर मोबाइल में से बार बार निकलने लगता है। तो एक बेस्ट टिप मैं आपके साथ में शेयर करूँगी। मैं क्या करूँगी, एक कैरी बैग ले लूँगी, ठीक है, और इसके अंदर मैं ना इसको इस तरीके से जो कवर है मोबाइल का इसको रख दूँगी। और इसमें रखने के बाद अच्छे तरीके से फ़ोल्ड करके ना मैं इसको क्या करूँगी, फ्रिज में रख दूँगी, ठीक है, जहाँ पर आइस को जमाते हैं ना बर्फ़ को, वहाँ पे रख दूँगी। तो इससे क्या होगा, ये थोड़ा सा टाइट हो जाएगा, ठीक है। तो दो से तीन घंटे के लिए मैं इसको <coughs> इसमें रखूँगी। फिर अब भी मैं आपको दिखाऊँगी, एक मैजिक सा हो जाएगा ये ना, अच्छी तरीके से एकदम टाइट सा हो जाएगा, देखिए इस तरह से। और अगर आपका भी मोबाइल का कवर लूज़ हो गया है तो आप इस तरीके से इसको फ्रिज में रख दीजिए, तो ये अच्छी तरह से जो है फिट आ जाएगा। अब देखिए जो फूड कंटेनर होते हैं, स्पेशली जो ये इतने लंबे टाइप के जो होते हैं ना, तो इसका भी मैं बेस्ट यूज़ आपके साथ में शेयर करूँगी। आप चाहे तो इसको कई तरीक़ों से यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो आप इसमें मसाले रख सकते हैं, दालें रख सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पे जो है सर्फ वो रख रही हूँ इसके अंदर। <clears throat> इस तरीके से मैं इसको जो है यूज़ करूँगी। आप और तरीक़ों से भी यूज़ कर सकते हैं, बस इसमें कोई भी जैसे लिक्विड वाली चीज़ें आपको नहीं लेना है जो हम खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, जैसे ऑयल वगैरह आपको इसमें नहीं रखना है। बाकी जो सूखी चीज़ें हैं, चाहे दालें हो गई या मसाले या सर्फ, आप ये चीज़ें इसमें रख सकते हैं। और मैंने यहाँ पर लिख भी दिया है कि मैंने जो है इसमें सर्फ रखा है, ठीक है। तो बेस्ट आइडिया है, आई होप ये भी आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अब देखिए सर्फ को इस्तेमाल करने के बाद इसका जो पैकेट होता है ना, इसमें कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत पाउडर लगा हुआ होता है, और जो कि हम इंडियंस हैं तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई जुगाड़ हम यूज़ मतलब कर ही लेते हैं। तो क्या कर रही हूँ मैं, इसको बाल्टी में इस, इस तरह से डीप कर लूँगी। और मैं क्या करूँगी, जैसे हम जब भी घर को वॉश करते हैं, स्पेशली जो घर में अगर टाइल्स वगैरह लगी हुई होती है ना, तो उसको आप इस तरीके से इस सर्फ के पानी से जो है वॉश कर सकते हैं। बहुत अच्छी तरह से साफ़ सुथरी हो जाती हैं। साथ ही आपका जो वॉश बेसिन होता है उसको भी आप क्लीन कर सकते हैं, ये भी साफ़ सुथरा हो जाता है। तो इस तरीके से आप उसको यूज़ कर सकते हैं पूरी तरीके से, फिर बाद में उसको आप फेंक दीजिए। अब देखिए ये नींबू है, नींबू को जो है निचोड़ लेने के बाद, इस्तेमाल करने के बाद उसके जो छिलके होते हैं उसको फेंक देते हो आप। तो मैं क्या करती हूँ ना, इसको पानी में डीप करके रख देती हूँ, ठीक है, फ्रिज में रख देती हूँ मैं इसको, फेंकती नहीं हूँ। और इसका एक बेस्ट यूज़ मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ कि इसको मैं किस तरीके से यूज़ करूँगी। कभी भी आपको क्या करना है, अगर नींबू को स्क्वीज़ करते हैं, उसको निचोड़ने के बाद, रस निकालने के बाद जो छिलके होते हैं ना, उसे फेंका ना करें, उसे थोड़ा सा पानी में डालकर और फ्रिज में रख दें, क्योंकि डायरेक्ट अगर आप सूखे रख देंगे तो वो सूख जाएंगे, सूखे काले हो जाएंगे, फिर आपको फेंकना पड़ेंगे। और अगर आप पानी के साथ में रखते हैं तो वो आ, मतलब सही रहेंगे, नरम रहेंगे, ठीक है। और साथ ही जो बेकार सड़े गले जो नींबू होते हैं, ठीक है, जो सड़ जाते हैं, वो भी मैंने यहाँ पर इस्तेमाल किया है, उसको भी पानी में डाल दिया था। अभी जो पानी है ये भी नींबू वाला हो गया, इसको नहीं फेंकूँगी। और जो ये नींबू के छिलके हैं इसको मैंने पीस लिया है, थोड़ा सा बेकिंग सोडा ऐड कर दिया था, आप चाहें तो ना ऐड करें। आप वही पानी जो मैंने नींबू के साथ में भिगाया था ना, उस पानी को भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगी, इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ शैम्पू। जो भी शैम्पू आप यहाँ पर यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर जो है शैम्पू लिया है और शैम्पू का एक ही पाउच लिया है मैंने, और इसको अच्छी तरीके से ना मैं मिक्स कर दूँगी, ठीक है। बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है, बस एक ही पाउच आपको शैम्पू का लेना है। अब देखिए आप कितनी अच्छी तरह से इसमें जो है झाग आ रहे हैं, है ना, जैसे कि आपने देखा। अब आप क्या कर सकते हो ना, इसको आप जो है एक कोई भी आपके पास बॉटल खाली रखी हुई होगी तो उसमें आप जो है भर के रख दीजिए। चाहे तो आप इसको फ्रिज में रख दीजिए इस बॉटल को, या चाहे तो आप ऐसे ही रख दीजिए, पंद्रह से बीस दिन तक आप इसको चला सकते हैं। अब आप क्या किस तरह से यूज़ करेंगे इसको, आप बर्तन को वॉश करने के लिए जो है यूज़ कर सकते हैं इसको, ठीक है। मैं आपको यूज़ करके भी बताऊंगी। अच्छे खासे इसमें जो है झाग आएंगे बहुत ही अच्छी तरीके से। ऐसे ही आप देख रहे हैं कितने अच्छी तरह से झाग आए हैं। तो इसको मैं एक प्लेट में डालकर देखिए थोड़ा सा ही मैंने लिया है और मैं आपको इसको जो है वॉश करके बताऊंगी। आप चाहे तो और तरीक़ों से भी इसको यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे तो घर की टाइल्स वगैरह को इससे क्लीन कर सकते हो, वॉश बेसिन को क्लीन कर सकते हो। साथ ही अगर आप चाहें तो इसको हैंड वॉश भी बना सकते हैं, ठीक है। देखेंगे आप कितना अच्छा झाग आ रहा है। सिर्फ एक शैम्पू लिया है और एक पाउच लिया है और ये पंद्रह से बीस दिन तक आराम से हम इसको चला सकते हैं। आप चाहें तो इससे कॉपर, तांबा, पीतल के बर्तन भी वॉश कर सकते हैं, क्योंकि टोटली नींबू से जो है बना हुआ है। और नींबू के फ़ायदे तो आपको पता है, उसे कॉपर, तांबा, पीतल के बर्तन कितनी अच्छी तरह से साफ़ हो जाते हैं।
तो बेस्ट टिप है, आई होप ये भी आपको पसंद भी आई होगी और आपके ज़रूर से काम भी आई होगी। देखिए हाथों में भी कितना अच्छा सारा जो है झाग आया है। अब देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया है, दो चम्मच मैंने नमक लिया है, छः से सात मैंने लौंग ली है और मैंने सात से आठ तेज़पत्ता लिया है, उसको बारीक बारीक सा मैंने जो है कैंची से काट लिया है, ठीक है, क्योंकि चाकू से तो ये कटेगा नहीं, तो कैंची से मैंने काटा है। और अब मैं क्या करूँगी ना, इसको एक कंटेनर में जो है डाल दे रही हूँ और मैं इसमें डालने वाली हूँ चने की दाल। आपने देखा होगा चने की जो दाल होती है, अगर आप उसको स्टोर करना चाहते हैं ना तो उसमें बहुत जल्दी जो है घुन लग जाते हैं चने की दाल में। तो आप इस तरीके से ये पोटली बैग इसमें रखेंगे ना तो चने की दाल को आप जो है लॉन्ग टाइम तक चला सकते हैं। साथ ही उड़द जो हमारे होते हैं ना, साबुत वाले जो उड़द होते हैं, तो उड़द में भी बहुत जल्दी घुन लग जाते हैं, तो उड़द के कंटेनर में भी आप जो है इसको रख सकते हैं। तो इस तरीके से अगर लॉन्ग टाइम तक बहुत से लोग स्टोर करके रखते हैं चीज़ें, तो उड़द में भी आप इस जो है पोटली को रख दीजिए तो उड़द में भी ना घुन नहीं लगेंगे, क्योंकि घुन लगते ही अगर एक बार लग जाते हैं तो चीज़ों को जो है बर्बाद कर देते हैं। अच्छा, अब जो ये काली वाली उड़द की जो दाल होती है, इसमें मैं क्या करूँगी ना, सिर्फ हल्दी ऐड करने वाली हूँ। थोड़ी सी मैं इसमें हल्दी ऐड करके इसको अच्छी तरीके से ना मिक्स कर लूँगी, ठीक है। इस तरीके से इसको ये लिड को लगा दिया मैंने और इस तरह से मैं इसको मिक्स कर लूँगी। इससे क्या होगा, इसमें कीड़े या घुन नहीं लगेंगे उड़द की दाल में भी। तो बेस्ट तरीका है इस तरीके से दालों को जो है स्टोर करने का। अच्छा, जो लोबिया होता है ना, इसमें चाहे कितना भी कुछ कर लो आप, लेकिन इसमें घुन लग ही जाते हैं। तो मैं क्या करती हूँ ना, लोबिया को जो है कंटेनर में करके अच्छे से एयर टाइट कंटेनर में करके और मैं इसको ना फ्रिज में रखती हूँ। फ्रिज में आप चाहे महीनों रखो, फ्रिज में नहीं लगने वाले घुन। अगर ऐसे रख दो ना तो बहुत जल्दी घुन लग जाते हैं, बेकार हो जाती है। अच्छा, सौंफ धनिया जो साबुत होता है उसमें क्या करें ना, हरी मिर्च की, सॉरी लाल मिर्च की जो डंडी होती है ना सूखी हुई, वो इसमें रख दीजिए। तो इससे इसमें जो है फफूड़ियाँ भी नहीं लगेंगी, क्योंकि इसमें फफूड़ियाँ लग जाती हैं, नहीं लगेंगी ना घुन आएँगे। चने में मैं हमेशा थोड़ा सा ऑयल जो है ऐड करके उसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेती हूँ और रखती हूँ। इससे घुन भी नहीं लगते और चने सूखते भी नहीं, लॉन्ग टाइम तक चलते हैं। इसी तरह से मैं क्या किया है मैंने, अगर एक तरीका और है नींबू को यूज़ करने का, नींबू को कुछ टुकड़ों में काट कर उसमें थोड़ी सी दालचीनी और लौंग इसमें ऐड करके एक कंटेनर में मैं इसको कर दूँगी। साथ ही कंटेनर में कुछ होल से कर दूँगी ताकि एक अच्छी सी इसकी खुशबू बाहर तक फैले। और इसको रखने वाली हूँ फ्रिज में, क्योंकि फ्रिज में बहुत एक अजीब सी बदबू आती है जब उसको खोलो। आप इसको रखेंगे तो बहुत अच्छी खुशबू आएगी।
तो ये थे मेरे आज के ideas and tips. I hope आपके लिए हेल्पफुल ज़रूर रहे होंगे। वीडियो पसंद आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियोस को अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियोस को दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching.